Hey guys this Umar and welcome to Umar's technical class. So guys इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी battery कैसे सेव कर सकते हैं। सो गाइस मैंने ये इस तरह की video ऑलरेडी अपलोड कर रखी है। उसमें मैंने एक ऐप के बारे में बताया कि आप उस ऐप को डाउनलोड करके कैसे अपनी battery को बचा सकते हैं। जितनी वो पहले डिस्चार्ज हुआ करती थी अब नहीं होगी, उसमें मैंने ये बताया था। साथ में उस ऐप्स में कुछ और भी सारे अच्छे फीचर्स थे कि आपके मोबाइल को वो क्लीन कर देगा वगैरह वगैरह। तो अगर आपको video देखना है तो उस video का लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बट इस video में मैं ये बताने वाला हूँ आपको कि आप कैसे एक झटके में अपनी battery को चार्ज कर सकते हैं। तो इसमें आपको ना कोई ऐप डाउनलोड करना है और कुछ भी नहीं करना है, बस एक सेटिंग को अप्लाई करना है। तो वो सेटिंग मैं इस video में बताने वाला हूँ एंड आप इस video को पूरा ज़रूर देखिएगा जिससे कि आपको पूरी की पूरी प्रोसेस समझ में आ जाए। एंड अगर आपने हमारा channel अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से जाकर सब्सक्राइब करके उस bell icon को प्रेस ज़रूर कीजिएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट technology की video सबसे पहले मिल जाए। So let's start this video. So guys अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सी वो सेटिंग करना है एंड क्या प्रोसीजर है अपनी battery का जो बैकअप है वो उसे इंक्रीज़ करने का क्या प्रोसीजर है, क्या प्रोसेस होने वाली है, वो मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब अपन नया फ़ोन ख़रीदते हैं, आपने जो नया फ़ोन ख़रीदा होगा, लाइक आप में से काफ़ी लोग होंगे जिन्होंने अपना फ़ोन आज से एक साल डेढ़ साल पहले या छः महीने पहले ख़रीदा होगा, बट उसकी जो कुछ टाइम बाद battery होती है वो जल्दी डिस्चार्ज होने लगती है। लाइक हमने सुबह हंड्रेड परसेंट पर उठाया, दोपहर में ही वो फिफ्टी परसेंट हो गई और शाम तक फोर्टी, रात तक ट्वेंटी, फिफ्टीन, बहुत सौ की बचती है, बहुत सौ का बिल्कुल पावर ऑफ ही हो जाता है। तो रीज़न वाइज क्या होता है कि आपकी battery का जो बैकअप है वो काफ़ी कम हो जाता है, टाइम के साथ साथ वो कम होते ही है। एंड गाइज मैंने जो अभी नया नया फ़ोन लिया है, अभी अभी लिया है, इसकी battery बहुत ही अमेजिंग है एंड अभी बिल्कुल नया नया ब्रांड न्यू, तो अभी भी ये बहुत ही अच्छा काम करती है। मतलब यूँ समझ लीजिए आप सुबह हंड्रेड परसेंट है तो शाम को ये सेवेंटी परसेंट सिक्सटी परसेंट ही हो पाती है, because reason ये है कि ये छः हज़ार एम ए एच की battery है, सिक्स थाउजेंड एम एच की। तो भले ही ये छः हज़ार एम ए एच की battery है बट आगे जाके इसका भी बैकअप डिक्रीज़ होगा। तो मैंने ये सेटिंग पहले ही कर ली है एंड आप ये सेटिंग कर सकते हैं अगर आपकी battery का बैकअप डिक्रीज़ हुआ है या फिर आप चाहते हैं कि डिक्रीज़ ना हो तो भी आप इस सेटिंग को कर सकते हैं। तो आप फटाफट से मैं आपको वो सेटिंग दिखाता हूँ। तो कोई सेटिंग नहीं करना है आपको बहुत लंबी सी, आपको सिंपली एक U S S D code को रन करना है। तो वो U S S D.
कोड होने वाला है स्टार है ज़ीरो डबल टू एट। तो स्टार है ज़ीरो डबल टू एट आपको डायल नहीं करना है, आपको सिर्फ इतना टाइप करना है। उसके बाद गाइज आपको फिर से हैश टाइप करना है। ध्यान रखिएगा, जैसे ही आप हैश को टाइप कर देंगे ऑटोमेटिकली आपके सामने एक इंटरफेस आएगा। तो हैश को आपको टाइप करना है एंड मेरे सामने ऑटोमेटिकली एक इंटरफेस आ गया है। तो यहाँ पर जो है आपकी battery की जितनी भी इंफॉर्मेशन है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आ जाती है। battery का स्टेटस आ जाता है पूरा कि करंट वैल्यू क्या है, एवरेज वैल्यू क्या है, चार्जिंग टाइप क्या है, नेटवर्क एल टी ई क्या है, तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। आपकी battery का पूरा स्टेटस आ जाता है। तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है क्विक स्टार्ट पर। तो जैसे कि आपको ऑप्शन मिल रहा है क्विक स्टार्ट का, उस पर आपको क्लिक करना है। एंड जैसे ही गाइज आप क्विक स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो अब जो आपके सामने जैसे कि आप देख सकते हो रेड कलर में लिखा हुआ है क्विक स्टार्ट सबसे नीचे, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्विक स्टार्ट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आएगी एक वार्निंग जिसमें लिखा हुआ है, उसे आपको पढ़ना है एंड पढ़ के आपको ओके करना है। मैं आपको हमेशा रिकमेंड करूँगा आप अपनी पूरी लाइफ में जो कुछ भी कभी साइन कर रहे हैं या ओके कर रहे हैं हमेशा पढ़ के कीजिए एग्रीमेंट को या जो भी है वार्निंग वगैरह। तो यहाँ पर आपको ओके करना है एंड इसमें वैसा कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पर सीधा आपको ओके करना है। उसके बाद आपका फ़ोन थोड़ी देर के लिए बंद होगा, रीसेट होगा एंड उसके बाद आपकी जो battery है वो बिल्कुल ब्रांड न्यू हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पर ओके कर दिया था एंड उसके बाद मेरा फ़ोन थोड़ी देर के लिए बंद हुआ एंड फिर रीसेट रीसेट हो गया था मेरा फ़ोन सिंपली। एंड उसके बाद अब मेरी battery का जो बैकअप है वो इंक्रीज़ हो चुका है। सो इस बहुत ही सिंपल प्रोसेस है जैसे कि आपने देखा। तो इस video पे यार लाइक तो बनता है क्योंकि आपकी battery का बैकअप इंक्रीज़ होने वाला है।
सो गाइस ये थी मेरी आज की video. अगर आपको video पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करे बिना कहीं मत जाना। channel को सब्सक्राइब करके उस bell icon को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी आने वाली जो लेटेस्ट technology की वीडियोज़ हैं वो आप सबसे पहले देख लें। एंड गाइज उम्मीद है कि आपको video ज़रूर पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में। See you in another video.